हेलो गाइस, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल politicalscience की क्लासेस में। My self Sonam Chauhan. आज के हमारे सेशन का टॉपिक politicalscience से रिलेटेड बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं BA 2nd year के Economics के सिलेबस को। कुछ बच्चों के रिकमेंड पर हमने यहाँ पे एक सेशन तैयार किया है ताकि उनको पता लगे कि ग्रेजुएशन में इकोनॉमी का क्या सिलेबस है। स्पेशली BA 2nd year में जो बच्चे स्टडी कर रहे हैं उनके लिए थोड़ा सा ये सेशन फ़ायदेमंद हो सकता है, प्रॉफिटेबल हो सकता है। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना है, क्योंकि अगर आपको सिलेबस जानना है तो लास्ट तक देखना पड़ेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, पेपर आपके दो होते हैं। आपने BA फर्स्ट ईयर में भी आपने दो ही पेपर दिए हैं। हर सब्जेक्ट से आपके दो पेपर होते हैं, पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड। और पेपर फर्स्ट में यूनिट 3, 4 या 5 भी हो सकती हैं। ज़्यादा ज़्यादातर जो यूनिट होती है वो 4 ही होती है। उन चारों यूनिट में आपके चैप्टर टॉपिक के हिसाब से डिवाइड होते हैं। जैसे हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे पेपर फर्स्ट, जिसका जो macroeconomics है, एक माइक्रो होती है, एक मैक्रो होता है। माइक्रो आपको फर्स्ट ईयर में पढ़ चुके होंगे या सिलेबस के अकॉर्डिंग अलग-अलग यूनिवर्सिटी में थर्ड ईयर में भी होता है, सेकेंड ईयर में भी होता है। लेकिन जब हम बात करते हैं CCSU Meerut की, तो यहाँ पे पेपर फर्स्ट आपका BA 2nd year में macroeconomics लगा हुआ है, जिसमें यूनिट फर्स्ट की बात करते हैं तो उसमें आपको nationalincome एनालाइज, ये आपका पूरा टॉपिक है, इसको आपको कवर करना है। इसके छोटे-छोटे टॉपिक आपको यहाँ पे कवर करते हुए जाना है, जैसे concept and method of measurement, circular flow of product and income, ये सारे के सारे होते हैं कि nationalincome यानी कि जो राष्ट्रीय आय होती है एक देश की, उसमें कौन-कौन से सोर्स होते हैं, कैसे कैसे उनमें छोटे-छोटे पॉइंट होते हैं, जिसके आधार पर आपको वहाँ पे पता लगता है कि एक्चुअल में nationalincome का मीनिंग क्या है, कैसे ये कवर होते हैं। तो ये सब आपको छोटे-छोटे टॉपिक के, यानी monetary theories of trade cycle, जो भी व्यापार के आधार पर जो भी थ्योरीज वहाँ पे यूज़ की जाती है, ये आपको छोटा-छोटा टॉपिक, अ, सिलेबस के हिसाब से, टॉपिक के हिसाब से आपको कवर करते हुए जाना है। कुछ बच्चों को कन्फ्यूजन ये रहता है कि जब हम यूनिट में जो टॉपिक हम डिस्कस करते हैं तो ये चैप्टर उनके समझ में नहीं आता है कि चैप्टर कौन सा है। देखो, यूनिट फर्स्ट में जब आप nationalincome एनालाइज, अ, ये एक टॉपिक है, इसी के हिसाब से आपका जो फर्स्ट चैप्टर बन जाएगा। फिर कंसेप्ट एंड मेथड, वो इसके अंदर का टॉपिक होता है। देखिए, इसी के अंदर जो टॉपिक है ना, ये आपको जो दिखाई देना है कि circular flow and product and income, ये एक पूरा का पूरा चैप्टर है। जब आप बुक्स निकालोगे या बुक्स पढ़ोगे, रीड करोगे उसको, तो इंट्रोडक्शन में ये जो टॉपिक है ये चैप्टर वाइज होते हैं आपके। सो कन्फ्यूजन्स की तो कोई बात ही नहीं है। यूनिट सेकंड है वैल्यू ऑफ मनी, यानी कि यहाँ पे जो भी, अ, मनी, जो भी पैसा, जो भी मुद्रा होता है, जो भी मुद्रा होती है, करेंसी वगैरह होती है, उसकी वैल्यू को लेकर यहाँ पे टॉपिक है, वो आपको यहाँ पे थोड़ा सा मतलब इसके बारे में स्टडी करनी होती है। कुछ यहाँ पे थ्योरीज भी हैं, यानी कि जो इकोनॉमी फिलोसफर होते हैं उन, उन्होंने वैल्यू ऑफ मनी को लेकर के कुछ थ्योरीज भी यहाँ पे दी हुई है, तो वो भी आपको देखनी होती है। प्राइजेस यानी कि जो मूल्य हैं उनके आधार पर भी यहाँ छोटे-छोटे टॉपिक आपको डिस्कस करने होते हैं, जैसे inflation, deflation, monetary approach, ये कैसे मतलब प्राइस गिरते हैं, कैसे उठते हैं, कैसे मंदी, ये जितने भी टॉपिक होते हैं इकोनॉमी के जो मतलब बेस माना जाता है, बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे हैंडल करनी होती है, स्टडी करनी होती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं यूनिट थर्ड, जिसमें आपको बैंकिंग के बारे में पढ़ना होता है। बैंकिंग यानी कि जिसमें टाइप ऑफ फंक्शंस, उसका structure, management, assets, liabilities, creations of money, ये सब कुछ, यानी कि जो बैंकिंग में जो छोटे-छोटे टॉपिक होते हैं बैंकिंग से रिलेटेड, चाहे वो पैसे देने की बात हो, चाहे वो पैसा लेने की बात हो, चाहे वो बजट की बात हो, चाहे वो रेंट की बात हो, डेप्ट की बात हो, या, अ, जो भी टैक्स होता है उसकी बात हो, ये सारा आपको यहाँ पे कवर करना होता है। इसमें साथ साथ ही जो दूसरा टॉपिक बैंकिंग के अंदर है वो इंडियन मॉनेटरी मार्केट आपको इसमें पढ़ना होता है, यानी कि उसका पूरा का पूरा स्ट्रक्चर और उसके जो सोर्स हैं, यानी कि चेंज ऑफ मनी सप्लाई, जो भी मनी सप्लाई के जो भी उसको बदलने के या उसके परिवर्तन के जो भी सोर्स होते हैं वो आपको उसमें पढ़ने होते हैं। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया आपको एक टॉपिक के आधार पर आपको पढ़ना होता है, यानी कि पूरा प्रॉपर यहाँ पे बैंक आपको पढ़ना होता है, आरआरबी आपको पढ़ना होता है। तो रेगुलेटरी एंड प्रमोशनल फंक्शंस उसके पढ़ने होते हैं। देखिए जब हम आरबीआई के बारे में पढ़ते हैं तो उसके कुछ फंक्शन, उसका स्ट्रक्चर, कैसे वो काम करता है, कैसे उसके फीचर्स हैं, वो सब आपको यहाँ पे रीड करने होते हैं। और एक बहुत अच्छी बात है कि आपको इस सब्जेक्ट्स के थ्रू आरबीआई के बारे में जानने का मौका मिलता है, बैंकिंग सिस्टम के बारे में जानने का मौका मिलता है, जो एक बेसिक इन्फॉर्मेशन होती है। और स्पेशली चाहे किसी बच्चे के पास इकोनॉमी हो या ना हो, उसको ये इस तरह की इन्फॉर्मेशन बेसिकली मतलब मालूम होनी चाहिए, ताकि आपसे कोई भी पूछे कि बैंकिंग क्या होता है, आरबीआई कैसे काम करती है, ये डिफ्लेशन या इन्फ्लेशन क्या होता है, ये हर एक स्टूडेंट्स को पता होना चाहिए, चाहे वो आर्ट साइड से हो या ना हो। हम politicalscience में भी ऐसा ही बोलते हैं, जिसमें भी राइट्स, फंडामेंटल ड्यूटीज़ वगैरह होती हैं। ये ज़रूरी नहीं कि आप politicalscience के स्टूडेंट हो तो आपको ही पता होना चाहिए, बल्कि इस सब का जो भी नॉलेज होती है, जो भी आपके छोटे-छोटे टॉपिक हैं, ये एक बेसिक इन्फॉर्मेशन होती है जो हर एक स्टूडेंट्स को, हर एक सिटीजन्स को पता होना चाहिए कि हमारे देश का कॉन्स्टिट्यूशंस क्या है, उसके फीचर्स क्या हैं, उसके सोर्स क्या हैं, कहाँ कहाँ से हमने वो चीज़ें अचीव की हैं जो आज हम मतलब अपने कंट्री में चलाते हैं, ये सब पता होना चाहिए। नेक्स्ट हम बात करते हैं यूनिट फोर्थ में, यानी कि फॉरेन एक्सचेंज। अब फॉरेन एक्सचेंज में क्या होता है, concept, demand, supply, foreign exchange, external value and money gold standard, money gold standard, ये सब के सब इसमें आपको स्टडी करने होते हैं। ये छोटे-छोटे जो टॉपिक हैं चैप्टर वाइज लगाए हुए हैं। Exchange rate determinations, purchasing power parity theory, international monetary institutions, IMF और आईबीआरडी, यानी कि कितनी बड़ी बड़ी यहाँ पे थोड़ी सी ऑर्गेनाइजेशंस के बारे में आपको स्टडी करना होता है, अध्ययन करना होता है। आईएमएफ यानी कि इन, इंटरनेशनल Monetaryfund, इसका काम क्या होता है कि ये जो भी कंट्रीज़ होती हैं अदर छोटे बड़े जैसे भी कंट्री हैं, उनको फंड देने का काम करती है। फंड वो ऐसे नहीं देती कि जैसे पाकिस्तान जैसे कंट्री का वो दे देती है, नहीं, बहुत सारी शर्तें होती हैं। कोई भी कंट्री जब उन शर्तों को कम्प्लीटली मतलब फॉलो करता है, उनको मानता है, वो कम्प्लीटली वो शर्त पूरी करता है, तभी ये फंड उनको देती है। तो आईएमएफ आपको पढ़ने का मौका मिलता है। इसमें आप इसके सोर्स, इसके फीचर्स, यानी कि एक संगठन के रूप में इसको पढ़ते हैं कि कभी इस्टेब्लिश हुआ था, इसके वर्क क्या है, कैसे काम करता है, ये सब आपको इसमें पढ़ना होता है। बात करते हैं पेपर सेकंड की, public finance and international trade. तो यहाँ पे पब्लिक फाइनेंस का मतलब फाइनेंस से जुड़े हुए या इंटरनेशनल ट्रेड यानी कि जो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार है उससे रिलेटेड आपको इसमें स्टडी करना होता है। जैसे यूनिट फर्स्ट, तो यूनिट फर्स्ट में है प्राइवेट एंड पब्लिक गुड्स, जो भी गुड्स मैंने होती है वस्तुएं, तो जो प्राइवेट है या पब्लिक गुड्स है उसके बारे में principles of maximum social advantage, जो भी सामाजिक मतलब सामाजिक जो समाज के लेवल पे जो भी लाभ होते हैं वो उसमें पढ़ना होता है, एडवांटेज उसमें पढ़ना होता है। तो ये सब थोड़े थोड़े टॉपिक में आपको उसमें कवर करना होता है यूनिट फर्स्ट में जो कवर होता है। फिर एक गवर्नमेंट बजट, यानी कि जो सरकार जो भी बजट प्रोसेस जो लाती है सभी के लिए, एक वेलफेयर स्टेट के लिए, तो वो उसमें स्टडी करना होता है। यानी कि जो प्रिपरेशन ऑफ क्लासिफिकेशन, एक बजट की क्या प्रिपरेशन होती है, क्या क्लासिफिकेशन होती है, उसके सोर्स क्या होती है, उसके revenue, taxation, satisfaction of public weight, ये सब के सब आपको छोटे छोटे टॉपिक, छोटे छोटे चैप्टर की तरह कवर करने होते हैं। गवर्नमेंट बजट में टोटल जितना भी आप इसमें देखते हो वो सब आपको पढ़ना होता है। बजट के अंदर आपकी एजुकेशन से रिलेटेड, नहीं कि ज़ीरो से रिलेटेड हंड्रेड तक जितना भी कवर कर सकते हैं वो आपको उसमें कवर करना होता है। फिर यूनिट सेकंड में पब्लिक एक्सपेंडिचर आपको उसमें पढ़ना होता है, यानी कि जो लोगों को, लोगों के खर्चे से रिलेटेड यहाँ पे थोड़े सा थ्योरीज हैं वो आपको उसमें डिस्कस करनी होती है। क्लासिफिकेशन ऑफ पब्लिक एक्सपेंडिचर, यानी कि उनकी क्लासिफिकेशंस क्या है, इफेक्ट ऑफ पब्लिक एक्सपेंडिचर, क्या उस पर इफेक्ट पड़ता है, जो पब्लिक एक्सपेंडिचर का क्या प्रभाव पड़ता है, प्रोडक्शन क्या है, डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, पब्लिक डेप्ट यानी कि जो आ, जो लोगों के लिए जो ऋण होता है उसके बारे में भी थोड़ा सा यहाँ पे डिस्कस करना होता है, आपको स्टडी करना होता है। जैसे classification, effect, burden, repayment and management, इससे रिलेटेड आपको छोटे छोटे टॉपिक यहाँ पे कवर करने होते हैं। फिर बात करते हैं हम यूनिट थर्ड में, तो यूनिट थर्ड में आपको फिस्कल पॉलिसी होती है। देखिए फिस्कल पॉलिसी की खास बात ये होती है कि फिस्कल पॉलिसी में हम एक डिपार्टमेंट को डेवलप करते हैं, एक डिपार्टमेंट को प्रॉफिट प्रॉफिट में लाते हैं, उस डिपार्टमेंट के प्रॉफिट से बाकी जो छोटे छोटे डिपार्टमेंट है वो ऑटोमेटिकली ही अपने आप ही प्रॉफिट उनको हो जाता है, यानी इनको लाभ हो जाता है। जब हम एक बड़ी इंडस्ट्री को मतलब ग्रोथ करते हैं तो उससे रिलेटेड जो छोटी छोटी इंडस्ट्री है जो उसके साथ साथ चलती हैं वो अपने आप ही ग्रोथ कर लेती हैं। तो ये फिस्कल पॉलिसी होती है जिसमें आपको जो मतलब इकोनॉमिक ग्रोथ के लेवल पे आपको ये पढ़नी होती है। फिर है इंडियन पब्लिक फाइनेंस, इसमें पढ़ना होता है जिसमें central state, Indian tax system, यानी कि टोटल मिला के यहाँ पे सोर्स ऑफ इनकम आपको डिस्कस करना होता है, स्टडी करना होता है।
पब्लिक एक्सपेंडिचर इन इंडिया, कि भारत में कैसे लो, जो लोगों के द्वारा जो खर्चा होता है वो मतलब टोटल रूप से इन्वेस्टमेंट, फाइनेंस कंडीशंस जो फिस्कल मतलब जो होती है फिस्कल पॉलिसी में वो आपको पढ़नी होती है। फेडरल फाइनेंस पढ़ना होता है। और फिर यूनिट फोर्थ में हम देखेंगे इंटरनेशनल ट्रेड, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार से रिलेटेड यहाँ पे कुछ टॉपिक आपको क्लियर करने होते हैं और क्लियर आउट करते हुए थ्योरी ऑफ कंपैरेटिव कॉस्ट आपको यहाँ पे पढ़नी होती है। अब कुछ अपॉर्चुनिटी हैं, कुछ डिमांड एनालिसिस हैं वो आपको यहाँ पे पढ़नी होती है। टर्म ऑफ ट्रेड, जो भी ट्रेड के जितने भी टर्म्स होते हैं वो आपको यहाँ पे पढ़ने होते हैं, कंसेप्ट हैं, उनके मेजरमेंट हैं, और फ्री ट्रेड क्या होता है, प्रोडक्शंस क्या होता है, tariff and non tariff method क्या होता है। ये थोड़ी सी ऐसे मेथड्स हैं जो आपको यहाँ पे डिस्कस करने होते हैं, स्टडी करने होते हैं और बहुत ही बेसिक इन्फॉर्मेशन के तहत आपको बहुत ज़्यादा नॉलेज इनसे मिल जाती है। साथ साथ में the balance of payment, payment के क्या बैलेंस होते हैं वो आपको इसमें पढ़ने होते हैं। जैसे यहाँ पे है foreign trade of India, trade policy, ये सारे का सारा आपको यहाँ पे पढ़ना होता है। तो आज जो हमने यहाँ पे डिस्कस किया है वो पूरा का पूरा इकोनॉमी के सिलेबस को लेकर डिस्कस किया है जो BA 2nd से रिलेटेड है। सो मेक श्योर आज का वीडियो सेशन आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो से रिलेटेड कुछ भी ऐसा है जो आपको कंसेप्ट क्लियर नहीं है, कुछ भी ऐसा मतलब टॉपिक है जो आप जानना चाहते हैं तो हमें कमेंट्स बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइए। इस सेशन से रिलेटेड अगर आपके मन में कोई भी ऐसा क्वेश्चंस हैं जो आप पूछना चाहते हो तो प्लीज़ कमेंट्स बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताना, क्योंकि आपके जो भी आप क्वेश्चंस पुटअप करते हो उससे हमें मोटिवेशन मिलता है और इस मोटिवेशन से हम बेहतर से बेहतर वीडियो लेक्चर बनाने की कोशिश करते हैं। मेक श्योर आज का वीडियो सेशन आपको पसंद आया होगा। Thank you. जय हिंद, जय भारत।